डाग घर में रुपे जमा कराने के लिए कतार में खड़ी विभागी कमिशन एजेंट के थेले से धाई लाख रुपे चोरी करने के मामले में पुलिस ने दो शाती चोरों को गिरफतार किया। पुलिस ने चोरों के पास से चोरी के धाई लाग रुपे भी वरामत कर लिये, साथी चोरी करने में उपयोग में लाई गई बाइक भी जप्त कर लिये ये घटना 29 अगस्त की है, मौला गंच निवासी रजनी सिंगल जो कि इस्थानी डाग घर में कमीशन एजेंट है वो रुपे जमा करने के लिए जब डाग घर में पहुची, तो जमा काउंटर की कतार में उनका धाई लाग रुपे से भरा थेला, किसी ने गायब कर दिया रजनी ने इस मामली की थाने में रिपोर्ट भी दच कराई थी, पुलिस ने इस मामले में जाच करते हुए घटना इस्थल के आसपास लगे सिस्टीवी कैमरों को खंगाला, जिसमें दो संदिग्द जाते हुए दिखाई दिये, जिस पर पुलिस ने बाइक का नमबर ट्र कर दोनों संदिग्दों को मुखबीर की सूचना पर गिरफतार कर लिया, सक्ती से पूश्ताच करने पर दोनों ने अपना जुर्म कबूल कर लिया, एसपी अभे प्रताप सिंग ने बताया कि दोनों आरोपियों ने अपना नाम फर्याद हुसैन वा जश्मेद बताया, दोनों नशेवाद जुआं खेलने के आदी हैं, अपनी नशेवाद जुएं की लट को पूरा करने के लिए चोरी करते थे, पूलिस ने दोनों के खिलाव संबंदित धाराओं में मुकदमा दच कर लिया है, इनके दोरा ये बता गया कि ये बैंक का और पोश्टापीसों के सामने खड़े रहते हैं, और ऐसी इस्तिती में वो देखते हैं कि कौन आसान सिकार है, जो लोग थोड़ा सा बुजूर किस्म के होते हैं, इस तरह के होते हैं, जो कि बहुत अवेर नहीं होते हैं अपने चीज़ों के प्रती, तो ये उनका ध्यान बटका करके और इसमें से एक लेकर के चला जाता है, जो डही लाग रुपए इनके दोरा वहां से टप्पवाजी की गई थी, उसमें एक लाग रुपए बरामत कर लिया है, डेड़ लाग रुपए इनके दोरा खर्च किया कर दिया गया, इसके अलावा जो पास्बूक और आदार है, वह भी हमारे दोरा बरामत किया गया। साथ ही ग्लोबल फेस्टिवल विश्वरंग में शामिल होने का अफसर देता है, रबिंद्रनाथ टैग और युनिवर्सिटी, अन्लॉकिंग पोटेंशिल। आप देख रहे हैं, डखल न्यूल।